हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि trading chart me photo kaise lagaye. तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपने कंप्यूटर के होम स्क्रीन पे आ जाता हूँ और कंप्यूटर के होम स्क्रीन में आने के बाद क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे क्रोम ब्राउजर ओपन हो चुका है और क्रोम ब्राउजर में चार्ट को ओपन किया गया है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इस चार्ट के background में आपको photo दिखाई दे रहा होगा। तो आप trading chart me apna photo kaise laga सकते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो चार्ट है ये trading view का चार्ट है और यहाँ पे dhan app का भी चार्ट ओपन किया गया है। लेकिन दोस्तों आप dhan app के chart में यदि आप चाहें photo को लगाना तो इसमें आप photo को नहीं लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप trading view के chart पे यदि अपना photo लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं। और आपको trading view के chart पे अपना photo kaise लगाना है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों सबसे पहले इस photo को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे ये चार्ट अभी आपको नॉर्मल दिखाई दे रहा होगा, इसके background में कोई भी आपको इमेज दिखाई नहीं दे रहा होगा। तो इस चार्ट के background में photo को ऐड करने के लिए आपको क्या करना है कि टी पे आपको राइट क्लिक करना है। जैसे ही टी पे आप राइट क्लिक करेंगे आपके सामने इस टाइप से इंटरफेस आ जाता है और यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। तो आपको इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने इस टाइप से इंटरफेस आ जाता है और यहाँ पे आपको चूज इमेज का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो आपको चूज इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही चूज इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने इस टाइप से इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ से आप वो photo को सिलेक्ट कर लेंगे जिस photo को आप चार्ट के background में लगाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ से इस photo को सिलेक्ट कर लेता हूँ। photo को सिलेक्ट करने के बाद ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने इस टाइप से इंटरफेस आ जाता है और यहाँ पे आपको इमेज भी दिखाई दे रहा होगा। लेकिन दोस्तों इमेज सेलेक्ट करने से पहले आपको ये कंफर्म कर लेना है कि जो इमेज को आप सेलेक्ट कर रहे हैं उसका साइज दो एमबी से कम होना चाहिए और वो जेपीजी या पीएनजी फॉर्मेट में होना चाहिए, क्योंकि यदि आप किसी और फॉर्मेट के इमेज को यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे और इसमें सेट करेंगे तो वो इंपोर्ट नहीं होगा। तो आपको जेपीजी या पीएनजी photo को ही यहाँ पे सिलेक्ट करना है और उसका जो साइज हो वो दो एमबी से कम होना चाहिए या दो एमबी होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हो ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन आ चुका है।
तो यहाँ से यदि आप चाहें तो इसकी ट्रांसपेरेंसी को कम कर सकते हैं। उसके बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये जो इमेज है ये आपको छोटा दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ से आप इसे सिलेक्ट करके और इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके और इसे अच्छी तरीके से सेट कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोस्तों यहाँ पे ये जो इमेज है ये चार्ट के background में सेट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे आपको सिर्फ अभी ये इमेज ही दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे जो चार्ट है वो चार्ट आपको अभी नहीं दिखाई दे रहा होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि कहीं पे आपको एक बार क्लिक कर देना है, जो कि आप साइड में क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप साइड में क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये जो चार्ट है इमेज के ऊपर आ चुका है और जो इमेज है background में चला गया है। यदि आप इस इमेज के ट्रांसपेरेंसी को कम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है कि आपको इमेज को सिलेक्ट कर लेना है और इमेज को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे सेटिंग का आइकन दिया हुआ है, तो आपको सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करते हैं आपके सामने इस टाइप से इंटरफेस आ जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हो ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन दिया गया है, तो इसे आपको कम करना है। जितना दोस्तों इसे आप कम करेंगे उतना ही चार्ट में आपको ये डार्क दिखाई देगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो इसे आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने इस टाइप से इंटरफेस आ जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि Groww app, angel one app या dhan app या किसी भी ब्रोकर ऐप के चार्ट में मैं अपना photo लगा पाऊं तो वहां पे आप अपना photo नहीं लगा सकते हैं। और दोस्तों वो भी मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे dhan app का चार्ट ओपन है और चार्ट के background में इमेज लगाने के लिए यहाँ पे देख पा रहे टी वाले ऑप्शन पे राइट क्लिक करना होता है। इस पे जैसे ही राइट क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे बहुत सारे ऑप्शन आ चुके हैं, लेकिन आपको ये ऑप्शन में कहीं भी इमेज का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिल रहा होगा। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे जो trading view का चार्ट है इसमें टी वाले ऑप्शन में ही दोस्तों यहाँ पे इमेज का ऑप्शन दिया गया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे जो dhan app का चार्ट है इसमें टी वाले ऑप्शन में यहाँ पे आपको कहीं भी इमेज का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा होगा। इसीलिए आप dhan app, groww app या एंजल वन ऐप या कोई और भी जो ब्रोकर ऐप होते हैं उसके चार्ट के background में आप इमेज नहीं लगा सकते हैं। यदि आप चार्ट के background में इमेज लगाना चाहते हैं तो वो सिर्फ आप trading view के चार्ट में ही background में इमेज लगा सकते हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में बता दिया हूँ कि ट्रेडिंग के चार्ट में अपना photo kaise lagaye. तो ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।